नमस्कार दोस्तों, आप है अपने ही गुड लिविंग चैनल पे और भाई ये है मेरी कुछ नई सी सेटिंग जो कि रोज ही बदलती रहती है। <laughs> कुछ ना कुछ मैं करती रहती हूँ और बिल्कुल अब इस तरीके से मैंने पौधे रख दिए हैं ताकि सबको अच्छी खासी धूप भी मिले और जो भी मैंने कवर करके रखे हुए थे या गर्मियों से बचाने के लिए और जिनको वाकई में ही धूप की ज़रूरत थी और जो गर्मी की वजह से छुपा रखे थे, वो अब मैं थोड़े थोड़े से निकालने शुरू हो गई हूँ। और आज मुझे भाई एक ऐसा प्लांट मिला है जो कि मैं भी लगा के भूल गई थी उसकी कटिंग। तो आज हम बात करेंगे दोस्तों प्लूमेरिया के ऊपर, जिसको कि हिंदी में चंपा कहती हैं। और चंपा की आपको बहुत सारी वैरायटीज मिल जाएँगी और बहुत तरीके की चंपा होती हैं दोस्तों। कईयों में फूल आते हैं, कईयों में नहीं आते, वो सिर्फ़ डेकोरेशन के लिए यूज़ होते हैं। और बहुत जिनमें फूल आते हैं उनमें फूल भी बहुत सुंदर लगते हैं, लेकिन जो डेकोरेशन के लिए हम रखते हैं उस प्लांट की भी खूबसूरती देखो अपनी अलग ही होती है। और देखने में जितना ये सुंदर और कॉम्प्लिकेटेड सा प्लांट लगता है, इसको उगाना सबसे ज़्यादा ही आसान है। ना तो इसकी स्टेम को कोई मॉइस्चर की ज़रूरत है, ना कोई देखभाल की ज़रूरत है। और कितनी भी दोस्तों आप इसकी मोटे से मोटी या पतले से पतली स्टेम उगा लो तोड़ के, तो वो उग भी जाएगी और दूसरा आपको कोई ध्यान भी नहीं देना पड़ेगा और अपने आप से एक बहुत सुंदर सा प्लांट आपका तैयार हो जाएगा। तो आज एक ऐसी वैरायटी के बारे में बात करूँगी मैं, इस पे तो मैंने बहुत बार वीडियो बना रखे हैं, इसकी कटिंग भी लगा लगा के उगा के दिखा रखी है। आ, लेकिन पिछले दिनों जब मैं नर्सरी गई थी तो भैया से मैं एक Naag champa की कटिंग लेके आई थी और उसको भी मैं भी लगा के भूल गई थी। अब जैसे मैं पौधों को थोड़ा सा बाहर निकाल रही हूँ ना, इधर उधर कर रही हूँ, तब मुझे दिखाई दिया और मैं भी वाकई में ही बिल्कुल बेध्यानी में थी कि मैंने एक प्लांट लगा भी रखा है। और आज जब गमलों को इधर उधर कर रही थी तब इसको भी मैंने बाहर निकाला, क्योंकि इस टाइम इसके फूल आने का टाइम है। और ये देखो कटिंग भी कितने अच्छे से चल गई है, ये बिल्कुल छोटी सी कटिंग थी और अब तो देखो कितनी बड़ी हो गई है गमले में। और एक बार इस पे फूल आ जाएँ फिर मैं इसकी कटाई कर दूँगी ताकि ये और ज्यादा हैवी हो जाए प्लांट और हैवी होके सुंदर लगेगा। अब तो जैसे एक कटिंग थी ना उसी तरीके से बढ़ती जा रही है। और अगर आपके पास भी इस तरीके का प्लांट है, प्लूमेरिया का कोई भी प्लांट है, जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया, तो इसको आप गमले में भी लगा सकते हो, एज ए स्मॉल ट्री बन जाता है इसका। उस तरीके से भी आप इसको घर में क्यारी के बाहर या आपका जमीनी एरिया है कोई भी, वहां लगा सकते हो, क्योंकि इसके प्लांट की ना अपनी ही खूबसूरती होती है, एक अलग से ही पैटर्न लेके चलता है इसका प्लांट, जो कि देखने में बहुत सुंदर लगता है।
और इस तरीके से दोस्तों इसकी कटिंग उगाई जाती है, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ। इसकी कटिंग लगाने में आपको कुछ भी नहीं करना है, कोई भी ब्रांच तोड़ लेनी है, नीचे के पत्ते हटाने हैं और बस ज़मीन में घुसा देनी है। और ये तो देखो कितनी गर्मी में भी इतनी अच्छी चल गई और मुझे भी नहीं लगता कि मैंने कभी इस पे ध्यान भी दिया होगा। तो इसका मतलब है इसकी कटिंग बड़े आराम से चल जाती है, चाहे आपकी सोइल में मॉइस्चर हो या ना हो। अगर देखो ज़्यादा पानी दोगे या इसके गमले में पानी रुक गया गलती से भी तो तो आपकी कटिंग हो जाएगी खराब। अगर पानी नहीं भी मिलेगा तब भी ये सरवाइव कर जाएगा, क्योंकि इसकी जो दोस्तों स्टेम्स होती है ना, उसमें ही इतना मॉइस्चर होता है कि अगर आप ज़्यादा पानी दे देते हो ना तो ये गलनी शुरू हो जाती है। और भगवान की दया से ये पड़ा भी उस जगह था गमला कि मैं वहाँ इतना ज़्यादा पानी भी नहीं देती थी। और अब जब मैं गमलों को इधर उधर कर रही हूँ, डेली कुछ ना कुछ करती रहती हूँ, तब मुझे ये अलग से कटिंग दिखाई दी और फिर ध्यान आया, अरे ये तो मैंने लगाई थी, ये तो Naag champa की कटिंग है और ये देखो कितनी अच्छी चल गई है। तो इसी तरीके से दोस्तों आप प्लूमेरिया का कोई भी प्लांट है आपके पास या आपको आसपास कहीं लगा हुआ दिखता है, आप उसकी ब्रांच तोड़ लाओ और नीचे के पत्ते हटा के बेशक से लगा दो, लेकिन बस आप यही ध्यान रखना कि उसमें पानी ज़्यादा ना पड़े। ऐसी जगह रख के उसको उगाना है कि कम से कम केयर वहाँ आप करते हो प्लांट की, ज़्यादा पानी भी ना देते हो और बस एक तरीके से ये समझ लो कुछ दिन बाद आपका प्लांट अपने आप से तैयार हो जाएगा। तो इतना इजी टू ग्रो प्लांट है ये। और हर तरीके से दोस्तों इसी तरीके, हर तरीके के प्लांट की इसी तरीके से कटिंग उगाई जाती है प्लूमेरिया के। और प्लूमेरिया को सबसे अच्छी बात यही मानी जाती है कि इसको कोई ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं होती, कोई इसको फर्टिलाइजर्स की ज़रूरत नहीं होती, किसी भी तरह के मौसम में सरवाइव कर जाता है। और एवरग्रीन प्लांट है, सबसे बड़ी बात तो ये है। और अगर आप इसको ट्री वाला फॉर्म देना चाहते हैं तो तो ये और भी खूबसूरत लगता है। तो ये देखो बिना किसी केयर के भी जब इसकी कटिंग तैयार हो गई है, ना ही मैंने देखा ना ही कुछ करा, अभी ला के ही मैंने इसमें हल्का सा पानी डाला है, बिल्कुल सूखा हुआ था ये गमला, तब भी ये प्लांट अच्छे से चल रहे थे। और पीछे वाले गमलों में तो देखो अभी मैंने पानी दिया भी नहीं है, शाम को ही देती हूँ मैं, अच्छी खासी धूप पड़ रही है और बस भाई <laughs> गर्मी का पौधा है ये, लेकिन रहेगा आपके पास हमेशा। और इस टाइम में इसमें फूल आते हैं तो थोड़ी सी आपके पास चॉइस भी हो जाती है कि कौन से रंग के फूलों वाला पौधा मैंने उगाना है। और जितने भी दोस्तों चंपा के पौधे हैं उनकी खूबसूरती अलग ही होती है, चाहे उनमें फूल आए ना आए, फूल तो देखो अपने टाइम पे ही आएँगे, लेकिन ये गमले में लगे हुए, क्यारी में लगे हुए बहुत सुंदर लगते हैं, बहुत सुंदर प्लांट लगते हैं इसके। और चंपा तो वैसे ही बड़ा कॉमन सा नाम है, और दोस्तों जितना इसका कॉमन नाम है उतना ही उगाना भी इसको आसान है। कोई ज़्यादा इसको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती, केयर की, वेयर की, किसी भी तरह की मिट्टी में आप इसको लगा सकते हो, लेकिन हो सके तो ऐसी मिट्टी में लगाना जिसमें कि पानी ना रुके, क्योंकि इसको देखो पानी तो पसंद है नहीं, है ना। और अगर आपने ज़्यादा दे दिया गलती से और मिट्टी आपने अच्छी खासी ऐसी ले ली, गार्डन वाली सोइल एकदम बिल्कुल गार्डन वाली तो देखो फिर थोड़ा सा खराब होने का डर हो जाता है इसका। और इसकी मट्टी दोस्तों जब भी बनाओ, थोड़ी सी आप रिवर सैंड मिला लो और इसकी कटिंग को तो भाई पूरा साल भर आप किसी भी टाइम उगा सकते हो, किसी भी टाइम, तब भी तभी उग जाती है इसकी कटिंग। और इस टाइम आपको इस तरीके के अगर प्लांट कहीं दिखाई दे रहे हो और या कोई माली वाली भी सुबह के टाइम कटिंग कर रहा हो तो आप उसकी ब्रांच भी ला के लगा सकते हो। और कितनी भी इसकी पुरानी ब्रांच हो, हफ़्ते तक भी इसकी ब्रांच पड़ी रहती है ना, तब भी आप उसको ला के लगा सकते हो। और कई बार तो हम ऐसा करते हैं कि इसकी ब्रांच तोड़ के रख लेते हैं, वो जो एक सैक निकलता है व्हाइट कलर का इसमें से, तो उसको सूखने देते हैं। लेकिन आपकी अपनी इच्छा है, अगर ना भी सुखाओ तो भी आप लगा सकते हो और सुखा के लगा लो, वो भी आपकी अपनी मर्ज़ी है। लेकिन हर तरीके से इसकी कटिंग चल जाती है, क्योंकि मैंने तो वही दोनों तरीके से लगा रखी है, कोई ऐसी बात नहीं होती कि उसको सुखाना ज़रूरी है। और अब तो देखो ये करौंदे पे भी खूब फूल आने लगे हैं, तो उम्मीद है प्लूमेरिया वाला प्लांट आपको अच्छा लगा होगा। और जैसे ही भाई आपकी कटिंग उग जाए फिर उसको धीरे धीरे धूप में लाना शुरू कर देना। जैसे मैं अब इसको धूप में निकाल लाई हूँ ना, पीछे तो ये गमलों के पीछे छुपा हुआ पड़ा था, और अब मैं इसको थोड़ी धूप भी दिखाऊँगी क्योंकि अपनी कटिंग अच्छे से चल चुकी है। और इसमें फूल आते हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर मैं इसको कट मार दूँगी, इसकी कटिंग को भी मैं दोबारा लगा दूँगी एक को, ठीक है ना। तो क्योंकि वहाँ से फिर दो तीन और ब्रांचें निकलेंगी और ज्यादा हेल्दी प्लांट हो जाएगा। और ये देखो कितने अच्छे अच्छे करोंदे लगे हुए हैं। और ये भी जो आप पूछ रहे थे आपने कैसे क्या किया, तो भी कोई मेरा पक्का नहीं होता, मैं डेली कुछ ना कुछ इधर उधर करती रहती हूँ। तो फिलहाल का आज का तो देख लो, इस तरीके से मैंने रखे हुए हैं पौधे। और बहुत सारे पौधे तो दोस्तों मैंने ऐसे निकाले हैं जो कि बिल्कुल गमलों के पीछे छुपा रखे थे मैंने कि खराब ना हो जाएँ। और गर्मियों में दोस्तों ऐसी जगह पे मैं कटिंग लगाती हूँ, जैसे कि मैंने अभी आपको चंपा की दिखाई ना, जो छुपे हुए से गमले होते हैं उनमें अपना लगा देती हूँ। और ये देखो अपने आप उग भी गई। और इस तरीके से मैंने अभी रख रखे हैं गमले, ये आप देखो। और धूप इतनी पड़ रही है अभी, इतनी गर्मी पड़ रही है एकदम, कोई ऐसा नहीं लग रहा बरसात वाला मौसम हो। और रात को ही मैंने इनको पानी।